सभी बाईयों को राम राम नमस्कार एक बार फिर से स्वागत आप सब का मेरी एक और नई वीडियो में दोस्तों आज मैं आपको तीन बैस दिखाऊंगा टोप की अच्छी क्वाल्टी के बैस है तीनों बैसे अच्छी आईट लेंद की और अच्छे दूद्वारी बैस है आप वीडियो पूरा देखना ताकि आपको जो बैसें को डिटेल हो अच्छे सी मिल जाए और पूरी जानकारी आपको मिल सके आज मैं हूँ पूरा लोटिया गाओं में जो सुरुजगड के पास सिस्तित है और इनका डिश्टिक लगता है जूहनों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्स्राइब जरूर कर लेना तक कि मेरे आने वाड़ी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे और बाजू में जो बैल आइकन है वो भी दबा लेना तो चलिए मैं आपकी किसान से बात करवाता हूँ और बैसों की पूरी जानकारी हम इनसे लेते हैं राम राम भाई साब आपको नाम और प्रोपर एड्रेस बता दे पहले तो मेरा नाम है देविंदर सर्मा पिताजी गानाम हराम बिला सर्मा गाउं फतेपुरा पोस्ट लोटिया तैसरी सुरजगाट जिलाज जिनू रजस्थान कितना दिन ते काम कर रहा हूँ आप वैसा वो बैसा वो गी चेर-पांचाल होगी कितना प्रोप और अब इस वीडियो में कितना प्रोप दिखा रहा हूँ तीन है वैसा वाज तो आपका मोबायल नूम्पर और बता दे पहले त्रेसट साथ सो पिचपन साथ तिनसो अडिसट है दूसरा नमबर है चैसी छाण में पिचाण में अठाण में तिराण में अच्छा चलो तो बैसे कौन से ब्यात कि हिया यह तीसरे ब्यात की बैसा इस साइड आ जा जा वह तीसरे ब्यात की है कितना दूद निकाल रही है और कितना दिन की ब्याई होगी? ब्याई होगी, ये टीश लाइस दिन की, कटड़ा इसके निच्चे है, मेलकाफ है. चलो तो इसने खोल के और दिखादे है कबर? रठारा की लोदूदू फिलाल त्यार है? वकाब त्यार है भाई साब. यह देखो दोस्तों बैस की quality देखो आप इस पलेश की बैस की लंबाई है वो काफी अच्छी है और पीट फुटे की चुड़ाई है वो भी काफी अच्छी है सांधार बैस है बिल्कुल पतली चमडी की बैस है यह नहीं कि जदा और अडर क्वाल्टी बैस की काफी अच्छी इन यह देखो फुट आप ४ यह देखो आप कफि अच्छा आटर है आगे से लेकर पिछे तोप लिया उल्टी और थना कास्पेस देखो कितना है तना में रखकास प्रे काफी अच्छी है और बिल्कूल वाल कट शुभू, कफिक शुभू, उर्ष कॉलोटी कपक restrictive टैसे, एंदर के रिखू चेयो, देट किलो गी भी तेयर है भाइसाँ इसका मोगा अच्छा अठारा किलो दूद और एडेट किलो गी और किमत कितनी कट आओ इसकी किमत तो भाइसाँ भी आकाल कि आइडी है जिदे अब थड़ो दोध कम कर रहा हूं इसाल से थड़ो दोध बढ़ा दे है एक दोधन अपा कौन करके संपरक कर ले बाईसाँ लोग उस भाइस की और डिटेटल बता दे दोस्तों एक और भाइस मैं आपको दिखा रहा हूं अच्छी क्वाल टीवी यह देखो भाइस की लंबाई देखो कितनी अच्छी है यह कौन से ब्यात के जी दूसरा ब्यात की बाईसाँ दूस और 20 कि रशुपर उपर दो तयारा मोक्य में और एक मेले की प्रेग्नेंट है हाई एक मेले की प्रेग्नेंट है आपको नहीं कितना दिन हो गया कली आई बाईसाब तभी थोड़ी चरी पीनी तभी आईसी दिखरी जव्टी खोलिए जी एक बाल यह देखो दोस्तों बैस तोप क्वाल्टी की बैस है बैसकी लंबाई देखो आप कितनी है बहुत ही लंबाई है बैसकी और आयट भी कापी अच्छी है और चमड़ी बिलकुल पतली चमड़ी है अडर क्वाल्टी देखो मैसी बिलकुल शांदर अडर है बिलकुल मोटे धन है और आयट लेन तो बै यह देखो, अडर क्वाल्टी देखो बैसकी, और थणो का गैफ है, वो काफी अच्छा है, एक बारे माँ आपको आराम से दिखाऊंगा, बैसकी लंबाई बहुत ही ज़्यादा है, और 20 लिटर दूद इसके निचे बता रहा है, और एक महिने की यह प्रेगनेंट है, और नि और मिलक वेन जो होती है वो, आप कलीर देख सकते हो बैसके अंदरे, इसकी कीमत बाई साब, इसकी बाई साब, इसकी बाई सामोक्के पहिकरेंगे, अच्छा मोक्का पहिकरोगा, और दूद दो टेम, तीन टेम जितना टेम देम, दो अनिवार यह तोलना पाई, अब तीन लेखलें पिक्छा है, अच्छा जा एक ओड दिखा दे, यह कॉन से बैत की है? एसरी बैत की? एच्छा यह कितना करनी दूद, इसमें 17 को दूद है, 16 कि अच्छा मोक्के पे तयार है, यह कितना दिन की बाई हो गी, आट geschता इस, शाधुत हुत के मेलक आप इसकर निचे अच्छा अडर क्वाल्टी देखो उपर से लेकर निच्छे तेक काफी अच्छा अडर है यह देखो आप अडर क्वाल्टी बहुत ही अच्छा शांदार अडर है और थनों का गयप इसका बहुत ही अच्छा थनों का गयप है बिल्कुल मोटे थना है मूठी अथने और दार भृत ही अच्छी मोठी दार है कि देखो ठुणों का गयप बहुत ही साँदार है तर शों overly yeah दिखाओ इसमें है फिट भाई फिट पे लगे है भाई साथ दिन की बैई होगे और निचे इसके फिरमेल काफ है और मैं आपको चला के आराम से दिखा रहा हूँ और नंबर में ने भाई की आपको दे दिये हैं आप इनसे संपरक कर लेना हर टाइम इनके पास है चार पाउच पसू आपको मिल जाएंगे और रुक्ने की रहने की फूरी सुविदा भाई के पास रखती है यह देखो बैशक इसकी किमत कितने कर रहा हो इसकी किमत सवा लाग रुपए बाई साथ अच्छी है बैस इस पलस्की है और साथ दिन की भी आई है चलके आने के बाद भी इसमें सोडा कि रदूर तरियाद है ठीक है बाई साथ दन्यवाद